नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Kisan Seva चैनल में। मैं मनोज शर्मा आज आपको लेके आया हूँ आगरा जनपद के शमशाबाद क्षेत्र में। तो जैसे कि आपको पता है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है और इसमें खेती पिचहत्तर परसेंट लोग करते हैं, लेकिन जो छोटे किसान हैं जिनके पास दो से तीन एकड़ से कम ज़मीन है, वो खेती को छोड़ते जा रहे हैं और नौकरी में ज़्यादा भरोसा रखते हैं। तो आज हम आपको लेके आए हैं Polyhouse में। Polyhouse की टेक्निकल खेती के बारे में आज आपको हम संपूर्ण जानकारी देंगे और भैया से भी पूरी जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये है एंट्री गेट। एंट्री गेट से पहले आप देख रहे हो यहाँ बहुत बड़े ये लगा हुआ है सिस्टम। तो ये सबसे पहले मैं भैया से ये जानना चाहूँगा कि ये आपने क्यों लगाया है, इसका क्या कारण है? ये चारों तरफ से पौधे आपने बंद कर रखे हैं, ये क्या चीज़ है?
Polyhouse का मतलब ही होता है प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन।
जी।
प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में ये हमारा इंसेक्ट नेट लगा है, जिससे कि कोई इंसेक्ट या पेस्ट बाहर से अंदर नहीं जाए।
हम्म। जी।
इसका मेन रीज़न यही है कि आप कम से कम इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड ये सब कम यूज़ करें।
कम यूज करें।
तो इसमें एक डबल डोर सिस्टम है। पहले डोर से हम अंदर जाएंगे तो कुछ कुछ इंसेक्ट्स हमारे साथ भी अंदर चले जाएंगे।
हम्म।
फिर इसमें एक सेकेंडरी प्रिवेंशन पे दूसरा डोर है, इसके अपोजिट साइड पे। तो इस डोर को बंद करके हम दूसरे डोर में जाएंगे, जिससे हम और प्रिवेंट कर सकें।
चलिए उसको भी अंदर देखते हैं। भैया का सीधा सा कहना है कि बाहर जो लगा हुआ है इसमें कोई कीट अंदर नहीं जाना चाहिए, इससे कीट का बचाव रहता है। कीट का बचाव रहेगा तो कीट अंदर नहीं जाएगा, तो हमें इंसेक्टिसाइड या जो भी दवाई है कीट की, कीटनाशक दवाइयाँ होती हैं, उसका इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। बिना कीटनाशक दवाइयों के अपनी अच्छी फसल हो जाएगी। अब अंदर आते हैं, जैसे पहले गेट है ये एंट्री गेट, तो इससे जैसे हमने एंट्री ली तो भैया ने बताया कि इस गेट से जब एंट्री लेंगे तो हमारे साथ हो सकता है कुछ इंसेक्ट या कीट बोल सकते हैं हिंदी में, वो हमारे शरीर पे या शर्ट पे, पैंट पे किसी पे आ गए हों। तो उसके बाद में दूसरा वाला जो गेट है उसकी खासियत हम जानना चाहेंगे भैया से।
अब हमने ये जैसे डोर बंद कर दिया, अब जो भी इंसेक्ट आया होगा वो इस कैबिन के अंदर, ये छोटा सा कैबिन है, इसके अंदर रहेगा।
जी। जी।
फिर एक सेकेंडरी प्रिवेंशन है, इसके बाद जब ये डोर क्लोज हो जाता है तब हम ये डोर खोलते हैं।
हम्म। जी। अच्छा, इस डोर को बंद करने के बाद में इस डोर को हम खोलते हैं।
इस डोर को बंद करने के बाद ही ये डोर खोलेंगे।
जी। तो दोस्तों हमने Polyhouse के अंदर एंट्री कर ली है। अभी देखो भैया से ये जानना चाहेंगे, सबसे पहले हम ये चीज़ बिल्कुल शुरुआत से सीखेंगे कि इसकी कल्टीवेशन किस तरीके से करते हैं। पहले तो फील्ड की प्रिपरेशन कैसे करते हैं, फील्ड को कैसे बनाते हैं। तो भैया सबसे पहले ये हमें ये बताइए, जैसे कि आपने ये इस काम स्टार्ट किया Polyhouse का, तो सबसे पहले फील्ड की प्रिपरेशन किस तरीके से की?
इसमें हमारा एक ट्रैक्टर गेट दिया जाता है कि जिससे Polyhouse बनने के बाद अंदर ट्रैक्टर आ सके और कल्टीवेशन कर सके।
हम्म हम्म जी।
तो ट्रैक्टर चलने से पहले हमने इसमें ट्राइकोडर्मा और नीम केक और वर्मी कंपोस्ट मिलाया था। फिर उसके बाद ट्राइकोडर्मा और वर्मी कंपोस्ट, हाँ, और नीम केक भी मिलाया था हमने।
ट्राइकोडर्मा और वर्मी कंपोस्ट दोनों मिक्स करके। जी।
फिर उसके बाद हमने इसमें ट्रैक्टर चलवा के सबको रोटावेटर से मिक्स करवाया।
हम्म।
मिक्स करने के बाद हमारे ये बेड बने हैं। तो हम ये जो बेड बनाए गए हैं इस पे
ये बेड दिखाइए, बेड देखो कितने प्यारे बने हुए हैं।
इस पे हम खीरे की कल्टीवेशन हार्वेस्टिंग करते हैं।
अच्छा, तो जो बीज की बात करें तो ये कौन सा बीज है?
अभी इसमें हजेरा का बैरिकेड बीज लगा है।
हजेरा का वेरिकेट बीज लगा है। अच्छा, ये बीज जो हमने लगाया था तो ये प्लांट टू प्लांट, जैसे पौधे से पौधे की दूरी की बात करें तो कितनी दूरी पे आपने लगाया हुआ है?
हमने ये एक प्लांट से एक प्लांट का 40 सेंटीमीटर का डिस्टेंस हमने दिया है।
40 सेंटीमीटर का डिस्टेंस दिया हुआ है। अच्छा, मैं एक बात करूं, जैसे कि अभी सीड है, कोई सीड रह जाता है, रह जाने के बाद में कोई डिस्टेंस की दूरी आती है तो उसको कैसे मेंटेन किया जाता है?
इसमें हमने डायरेक्ट सीड ट्रांसप्लांट नहीं किया है। हमने पहले नर्सरी तैयार करी। नर्सरी तैयार करने के बाद हमने इसमें डायरेक्ट हमने ट्रांसप्लांट किया है। जो नर्सरी, अब मैं आपको नर्सरी दिखवाता हूँ एक बार।
चलिए, एक और अच्छी जानकारी मिली, इसमें डायरेक्ट सीड नहीं लगाया गया, पहले नर्सरी लगाते हैं, नर्सरी लगाने के बाद में जो प्लांट तैयार होते हैं उसके बाद में इनको ट्रांसप्लांट किया जाता है। तो ये आप नर्सरी देख सकते हो। नर्सरी कैसे तैयार की है भैया आपने? ये
ये कोकोपीट में हमने सीड डाला है। सीड डालने के बाद हम इसको उगाते हैं। फिर इसके बाद हम इसको,
ये कितने दिन का हो जाता है?
ये अभी चार दिन का हो गया है।
अभी चार दिन का हुआ है। खीरे का ही बीज है ये?
नहीं, ये हमारा ब्रोकली का है। इसी तरीके से खीरा होता है।
ब्रोकली का।
खीरा हमारा पंद्रह दिन में तैयार हो जाता है।
पंद्रह दिन में नर्सरी तैयार हो जाती है इसकी,
पंद्रह दिन के बाद जब पौधा हमारा बन जाता है तो हमें एक मोर्टेलिटी पता रहती है कि हमारा इतना पौधा मर गया है, तो उसके हिसाब से हम स्पेसिंग में ट्रांसप्लांट कर देते हैं।
उस तरीके से ट्रांसप्लांट करते हो। इसमें कोई पेस्टिसाइड का इस्तेमाल होता है क्या?
नहीं, इसमें हम सिर्फ फंगिसाइड डालते हैं कि फंगस ना लगे।
फंगस ना लगे, फंगिसाइड डालते हो इसके लिए। चलिए और भी जानकारी लेते हैं। तो दोस्तों ये टमाटर की नर्सरी लगाई थी भैया ने, ये आप देख सकते हो, ये करीब 35 से 40 दिन का हो चुका है और ये रिजेक्टेड है, इसको ये नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो अभी हमने जैसे कि बात की आपको फील्ड प्रिपरेशन की, दूसरी बात की कि सीड कैसे तैयार करते हैं, तो भैया ने बताया पहले नर्सरी लगाते हैं, नर्सरी लगाने के बाद में और ट्रांसप्लांट करते हैं। ट्रांसप्लांट करने के बाद में ये पौधे आपके इस तरीके से आप देख सकते हो, ऊपर ये रस्सी बनी हुई है, इसके ज़रिए इसको ऊपर ले जाया जाता है। अच्छा, तो बात करें जैसे कि फर्टिलाइज़र की, तो फर्टिलाइज़र भैया कैसे देते हो इसमें?
फर्टिलाइज़र इसमें ड्रिप से दिया जाता है।
ड्रिप से फर्टिलाइज़र इसमें दिया जाता है। अच्छा, तो अब पौधे की बात करें तो इसकी कितनी लाइफ रहती है और कितने दिन में इसमें खीरा उगाता है आपका?
ये अभी फ़िलहाल हमारा 45 डेज़ का प्लांट हो चुका है और 45 डेज़ में हम इसमें हम हार्वेस्टिंग कर रहे हैं।
फोर्टी फाइव डेज में हार्वेस्टिंग कर रहे हो। अच्छा, तो इसकी लाइफ कितनी रहने वाली है अब?
अभी लगभग एक से डेढ़ महीना हम इसमें हार्वेस्टिंग करेंगे। 40 से 50 टन इसमें खीरा आएगा।
40 से 50 टन इसमें खीरा आ जाएगा। हाँ। तो एक से डेढ़ महीने कुल मिला के 45 दिन का पौधा रहता है, उसके बाद 45 दिन ही हम इसमें हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। अच्छा, इसमें जैसे कि बात करें इरिगेशन की, सिंचाई की, तो सिंचाई में क्या प्रोसेस रहता है? ड्रिप सिस्टम से कैसे सिंचाई करते हैं आप?
बाहर हमारी मोटर लगी हुई है, नेटाफिम की मशीन लगी हुई है, वो प्रेशर बनाती है, ट्यूबवेल से हम पानी लेते हैं और इसमें ड्रिप इरिगेशन मोटर से दिया जाता है।
हाँ, जैसे कि ड्रिप इरिगेशन की बात करें तो जैसे कि मोटर को जब चालू करते हो आप, यहाँ के लिए सिंचाई के चालू करते हो, तो कितने समय, जैसे कि घंटे की या मिनट की बात करें तो कितने टाइम तक इसमें सिंचाई चलती है?
वो प्लांट की कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपका प्लांट कितने डेज़ का हो गया या उसकी कितनी स्ट्रेंथ है।
अभी बात करें जैसे कि ये 45 दिन का हो चुका है प्लांट, तो अभी इसमें कितने मिनट तक पानी आपको चलाना पड़ता है ड्रिप इरिगेशन से?
अभी इस सिचुएशन में हम 40 मिनट इसमें ड्रिप छोड़ते हैं।
40 मिनट ड्रिप छोड़ते हो।
हाँ।
चलिए, बहुत बढ़िया। <clears throat> और डेली पानी लगाना पड़ता है इसमें, है ना?
हाँ?
डेली लगाते हो पानी?
हाँ, इसमें डेली ट्वाइस दिया जाता है, सुबह शाम।
डेली सुबह शाम दोनों समय 40-40 मिनट के लिए।
हाँ, क्योंकि खीरा खीरा अपना पानी लेता है, इसलिए उसमें पानी ज़्यादा होना चाहिए।
चलिए, और दोस्तों आप फल भी देख सकते हो, देखो यहाँ फल लगे हुए हैं। तुड़ाई भी इसकी हुई है, आज हार्वेस्टिंग की है उन्होंने। देखो इस तरीके से ये फल लगे हुए हैं। ये कल तक बड़े हो जाएंगे क्या?
बड़े भी हैं इसमें।
कल तक इतने बड़े हो जाएंगे और परसों टूटने वाले हो जाएंगे।
ये
कल टूटेगा अब हमारा।
ये कल टूटेगा ये।
हाँ।
चलिए, तो ये सीडलेस हैं सारे।
हाँ, ये सब सीडलेस हैं।
हाँ, ये सारे सीडलेस हैं।
जैसे कि बात करें मार्केट वैल्यू की, तो भैया क्या रेट अभी सेल चल रही है इस पर?
अभी थर्टी फाइव टू फोर्टी का रेट चल रहा है मंडी में।
पैंतीस से चालीस रुपये किलो का रेट चल रहा है।
हाँ।
तो आप दिल्ली की मंडी में जाते हो?
हाँ, दिल्ली की मंडी में।
दिल्ली की मंडी में जाते हो। पैंतीस से चालीस रुपये किलो ये भाव बता रहे हैं अभी फ़िलहाल का जो भाव है, और रेट बढ़ता भी है और कम भी होता है। और इसके खीरे की आप क्वालिटी देख सकते हो, क्वालिटी देखो कितनी बेहतरीन क्वालिटी है। नॉर्मल हमारे क्षेत्र में बहुत खीरे लगते हैं, लेकिन खीरे की क्वालिटी इस तरीके की बिल्कुल भी नहीं मिलती। आपका खीरा जो है कहीं सफ़ेद मिलेगा, कहीं हरा मिलेगा, लेकिन ये पूरा ग्रीन कलर है, एकदम ग्रीन, आप देख सकते हो। और ये सीडलेस है, इसमें सीड नहीं है। तो दोस्तों पूरे सेटअप की बात करेंगे आज भैया से, इस पूरा सेटअप कैसे होता है, कितना पैसा इसमें खर्च होता है और सरकार का कितना सहयोग हमारा लोन की तरफ से रहता है? तो भैया सेटअप में कितना खर्चा होगा, ये कितनी ज़मीन है, पहले तो ज़मीन के मेरे को बताइए कितने एकड़ ज़मीन है ये पूरी?
ये एक एकड़ में हमने Polyhouse लगाया है।
एक एकड़ ज़मीन है। एक एकड़ का मतलब है बत्तीस विस्वे ज़मीन। जैसे कि शमशाबाद क्षेत्र की बात करें तो यहाँ कच्चे बीघे हैं, कच्चे बीघे आठ विस्वे का एक बीघा होता है और चार बीघे ज़मीन में इन्होंने ये लगा रखा है। तो इसमें कितना खर्चा भैया पूरे में आता है?
एक एकड़ में लगभग पचास लाख रुपए का खर्चा आता है।
पचास लाख रुपए का खर्चा एक एकड़ में आ रहा है। और बात करें जैसे कि आ, सरकारी योजना की, तो सरकारी योजना के तहत जब Polyhouse में कितना आपको सब्सिडी मिल रही है?
आ, सरकारी सब्सिडी की बात करें तो जैसे हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं किसानों की आय बढ़नी चाहिए, तो उस उसमें हमारे को पचास परसेंट सब्सिडी सरकार की तरफ से योगदान मिलता है।
जी। पचास परसेंट इनको सब्सिडी मिली हुई है Polyhouse के लिए। चलो बहुत अच्छी सब्सिडी मिली हुई है ये। और दूसरी बात करें, मेन मुद्दा आता है आपका खेती में प्रॉफिट मार्जिन कितना है। छोटे छोटे किसान खेती से दूरी बनाए हुए हैं, छोटी छोटी पाँच पाँच छः छः हज़ार की नौकरियों में ज़्यादा भरोसा रखते हैं। तो इसके लिए छोटे किसानों से क्या कहना चाहोगे आप, जैसे आप दिल्ली से आए हुए हो इतनी दूर से?
छोटे किसानों को मैं यही कहना चाहूँगा कि किसान में किसान एक घाटे का सौदा नहीं है। किसानी अगर हम अच्छे से करें तो इसमें हम खूब पैसा कमा सकते हैं।
खूब पैसा कमा सकते हैं। जैसे एक एकड़ की बात करें हम, तो एक एकड़ में जैसे आपने खीरा लगा रखा है, तो प्रॉफिट मार्जिन जो टोटल है वो एक साल में कितना हो सकता है इसमें?
एक साल में हम अगर अच्छे से इसको मेंटेन करें तो पंद्रह से बीस लाख रुपए हम कमा सकते हैं।
पंद्रह से बीस लाख रुपए आप एक साल में कमा सकते हो मात्र एक एकड़ ज़मीन में। तो आप हर महीने का आप लगा लीजिए आपको कितना बचत होने वाली है, जो कि आपको किसी भी नौकरी में आपको नहीं मिलेगी। अभी हम आपको छोटे बड़े किसानों सभी के लिए, अपने क्षेत्र के जो भी जितने भी किसान हैं उनके लिए ये जानेंगे कि ये सेटअप आप किस तरीके से तैयार कर सकते हो और अपनी इनकम को कैसे बढ़ा सकते हो। खेती तो आप करते ही हो, देखो खर्चा उतना ही आता है, पानी सबको देना है, जुताई सबको करनी है, बीज सबको लेके आना है, कार्य सारे करने हैं आपको, लेकिन ये टेक्निकल तरीके से आपको कैसे करना है, किस तरीके से इसका सेटअप आप कर सकते हो, इसकी पूरी जानकारी हम भैया से लेंगे। भैया इसका पूरा सेटअप कैसे किसान कर सकते हैं?
किसान अपने नज़दीकी डीएचओ ऑफिस जा सकते हैं।
जी।
डीएचओ ऑफिस में उनको पूरी जानकारी हाईटेक Polyhouse की और Polyhouse की मिल जाएगी।
जी।
फिर सरकार की तरफ से बहुत सारी कंपनियां लगाई गई हैं कि ये Polyhouse लगाते हैं, वो सेटअप करते हैं Polyhouse. तो जैसे कि एग्रीप्लास्ट कंपनी है, हमने एग्रीप्लास्ट से लगवाया है, तो वो भी इसमें सपोर्ट करती है।
एग्रीप्लास्ट सपोर्ट करती है। ये पूरा सेटअप जो है एग्रीप्लास्ट ने करवाया।
ये पूरा ये पूरा सेटअप एग्रीप्लास्ट की तरफ से है।
हम्म।
हमने उनसे बोला कि हम Polyhouse में इंटरेस्टेड हैं, तो हमारी डीएचओ से बात हुई, तो उनको हमने एक सब्सिडी के लिए फ़ाइल दी थी, तो वो फ़ाइल उनने सैंक्शन करके लखनऊ ऑफिस भेज दी। लखनऊ ऑफिस जब वो सैंक्शन हो गई तब एग्रीप्लास्ट ने कहा कि आप अब Polyhouse लगा सकते हैं।
जी जी। तो उसके बाद में जैसे कि सीड की बात करें तो अच्छा सीड कहाँ मिल सकता है?
Polyhouse के लिए सीड अलग ही आता है।
जैसे
तो उसमें सरकार का कोई अनुदान रहता है क्या?
जब हम स्टार्टिंग में पहला Polyhouse लगाते हैं, उसमें पहली फसल लेते हैं, तो 50% अनुदान सरकार उसमें भी देती है।
पचास परसेंट सरकार अनुदान देती है उसमें भी। तो इसकी जैसे बीज की बात करें तो जैसे आप नर्सरी लगाते हो तो इसमें कोई गारंटी है कि इस तरीके के ही पौधे लगेंगे या इस तरीके की ही क्वालिटी आएगी? ये पहले से ही मेंशन कर रखा होता है क्या उन्होंने?
क्वालिटी मेंशन नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्वालिटी आपके ऊपर डिपेंड करती है।
जी।
किसान उसमें जैसा पानी देगा, जैसी खाद देगा, जैसी दवाई देगा, उस पर डिपेंड करेगा कि आपका पौधा कैसे ग्रो करता है।
जी।
तो उसमें कोई क्वालिटी आपको गारंटी नहीं दे सकता है कि ऐसा पौधा आएगा, इतना टन माल आएगा, ऐसा ऐसा खीरा आएगा।
चलिए, दूसरी बात ये जानना चाहेंगे, जैसे कि आप पानी की भी बहुत बचत कर रहे हो, ड्रिप इरिगेशन से आप इस, इसको सिंचाई कर रहे हो, तो इसको कैसे सेटअप करते हैं? जैसे यहाँ पे किस तरीके के पाइप लगाए जाते हैं, किस तरीके से आ, कितना अंदर तक ये है कि जहाँ तक जड़ों तक पानी पहुँच सके?
जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी ड्रिप लाइन ऊपर ही रखी हुई है, ये ऊपर ही रखी जाती है और इसमें ड्रॉप बाय ड्रॉप प्लांट के पास इस बेड पे पानी गिरता है।
हाँ। पानी। अच्छा।
तो ये जो बेड है इसमें मॉइस्चर अपने आप गेन कर लेता है, तो इसमें कोई ऐसी ज़रूरत नहीं होती कि हमें पानी भर देना है।
हम्म। जी।
इस बेड में अभी भी मॉइस्चर है, हम पानी अगर दो दिन नहीं भी देंगे तो तब भी चलेगा।
चलिए, तो बहुत अच्छी जानकारी दी भैया ने कि यहाँ जो भी ड्रिप इरिगेशन के लिए ये आप पाइप देख रहे हो, ये ऊपर से ही पानी नीचे ऊपर ऊपर की तरफ ही पानी जाता है और नीचे इसका मॉइस्चर चला जाता है, उससे ही पौधा अपना पूरा जो भी वाटर है वो अंदर तक सिंचाई के लिए ले लेता है। अच्छा, बात करें जैसे भैया क्वालिटी की, जैसे कि अभी ये लटके हुए पौधे हैं तो इनमें क्वालिटी मेरे को थोड़ा ज़्यादा नज़र अच्छी आ रही है खीरे की, और यही पौधे अगर ज़मीन पे बिछा के इसका फ्रूटिंग ली जाए तो इन दोनों में क्वालिटी में क्या अंतर रहने वाला है?
मेन डिफरेंस तो इसमें यह आएगा कि हम अगर ज़मीन पे बिछा के करते हैं तो पहली बात तो आपका फ्लावर मर जाता है, कुछ फ्लावर आपका सड़ जाता है, कुछ अगर आपका फ्लावर बन गया, उसमें फ्रूटिंग हो गई, उसमें खीरा आ गया, तो फिर खीरे पे दाग आ जाते हैं, उसका कलर चेंज हो जाता है।
जी। फ्लावर मर जाता है। जी। जी। जी।
तो ये चीज़ें इस इसमें नहीं आती है। वर्टिकल फार्मिंग में हमारा एक तो खीरा आएगा एकदम स्ट्रेट, जो कि हम अगर ज़मीन पे करते हैं तो नहीं आएगा।
स्ट्रेट नहीं आता है।
हाँ, और इसमें सनलाइट चारों तरफ से पड़ती है क्योंकि अलग-अलग प्लांट है, तो क्या इसका कलर जो है सेम रहता है।
जी। कलर सेम रहता है।
हाँ,
वही कलर मैं देखना चाह रहा हूँ एक बार। देखो एकदम ग्रीन कलर है, आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर देखो खीरे का आया हुआ है। एक एक पौधा देख सकते हो और फ्रूटिंग कितनी बढ़िया हो रही है। एक एक पौधे पे एक एक जगह देखो, छोटी सी जगह में पांच देखो फ्रूट लग रहे हैं, ऊपर देखो पांच फ्रूट लग रहे हैं, इतनी अच्छी फ्रूटिंग है। भैया ने बीज के बारे में आपको बता ही दिया। तो दोस्तों अभी जानेंगे हम, जैसे कि Polyhouse ये लगा रखा है तो ऐसा नहीं है, कई समस्याओं का भी इसमें हम लोगों को देखना पड़ता है, क्या-क्या समस्या आने वाली हैं वो भैया से हम जानेंगे। Polyhouse में क्या-क्या समस्याएं आती हैं भैया जिनको हमें देखना चाहिए?
Polyhouse में अगर हम बगैर नॉलेज उतरेंगे तो समस्या ही समस्या है।
जी।
तो मैं और मेरा भाई हम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस गए थे घरौंडा, हमने वहाँ पे पहले इसकी ट्रेनिंग करी।
हम्म हम्म। जी।
हमारा Polyhouse साथ के साथ बन रहा था, साथ के साथ हम ट्रेनिंग कर रहे थे।
जी।
तो हमें पता चला कि इसमें वाइट फ्लाई की समस्या आती है, माइट्स की समस्या आती हैं, थ्रिप्स की समस्या आती हैं।
जी।
तो ये सब एक पौधे को पास से देखने की ज़रूरत होती है इसमें।
जी जी बिल्कुल।
अगर हम डे टू डे इसमें नहीं देखेंगे, नहीं चक्कर मारेंगे, प्लांट को नहीं देखेंगे, तो प्लांट हमारा वीक हो जाएगा और प्रोडक्शन बहुत कम हो जाएगा।
हम्म। जी। तो ये समस्याएं हैं जिनको आप लोग अगर Polyhouse लगाते हो तो इन समस्याओं को आपको देखना पड़ेगा। ये सबसे ज़्यादा बेहतरीन समस्याएं हैं जिनको आप देख के उसका उपचार कर सकते हो। तो दोस्तों Polyhouse में भैया ने दो सिस्टम लगाए हुए हैं इरिगेशन के, सिंचाई के। एक तो आपने देखा है ड्रिप इरिगेशन है, एक फॉगर इरिगेशन है। जो ऊपर आप ये देख रहे हो, देखो ये ग्रीन वाला जो लगा हुआ है ये फॉगर वाला है। इसको ये अगर चालू हो जाएगा तो जैसे बारिश होती है ना, बारिश की तरह इसमें पानी चलता है, ऊपर से सारे पौधों पे पानी आता है। ये फॉगर वाला सिस्टम है। और नीचे से ड्रिप से सिस्टम है, ड्रिप से भी पानी देते हैं और ये फॉगर से भी पानी देते हैं। तो दोनों तरीके से पानी इसमें देते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आपको बताऊं, यहाँ पे टेम्परेचर देखने के लिए भी एक मशीन लगी हुई है। जैसे आप देख सकते हो इसमें यहाँ तो समय बता रहा है और ये टेम्परेचर बता रहा है आपका। अगर टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ऊपर स्प्रिंकलर सिस्टम लगा हुआ है इरिगेशन का, उसको चालू कर देते हैं तो धूप में जैसे ही ऊपर से पानी आता है तो टेम्परेचर मेंटेन होके आता है, टेम्परेचर ऑलरेडी कम हो जाता है पानी की सहायता से। तो दोस्तों अभी हमने ये खीरा तोड़ लिया है, इसकी क्वालिटी चेक करेंगे किस तरीके की क्वालिटी है। ये सीडलेस खीरा है, देखो कितना प्यारा लग रहा है। इसके कलर को आप देख सकते हो और इसके साइज़ को भी आप देख सकते हो। साइज़ में ये बड़ा भी रहता है, लेकिन अभी क्या है, अभी सुबह ही हार्वेस्टिंग हुई है तो उसके चक्कर से ये छोटा साइज़ है। बाकी बड़े खीरे जो है वो सेल होने के लिए चले गए हैं। तो इसको टेस्ट करते हैं, विदाउट केमिकल है तो इसको मैं धो भी नहीं रहा क्योंकि इसमें इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड तो अंदर आते ही नहीं है, तो इसमें ख़तरे की कोई भी दिक्कत नहीं है। मैं इसको आराम से तोड़ के यहाँ से नॉर्मली खा भी सकता हूँ। तो इसको पहले चेक करते हैं, बीच में से तोड़ते हैं। अभी अंदर से आप देख सकते हो सीडलेस है, नहीं तो खीरे में बहुत बड़े-बड़े बीज आते हैं, आप देख रहे हो। और बाकी मैं चेक करके खा के इसकी क्वालिटी भी चेक करके आपको बताता हूँ।
बहुत अच्छी क्वालिटी है खीरे की, नहीं तो खीरे कड़वे बहुत ज़्यादा आते हैं। आपने देखा हो मार्केट में कड़वे बहुत खीरे आते हैं। तो भैया सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा आपसे, ये आप जो देख रहे हैं हम तिरपाल सी है, ये एल्यूमिनियम की है, किसकी है आप बताओगे तो इसका क्या फ़ायदा है?
ये एक सेकेंडरी शेड नेट है।
जी।
अगर हमारी सनलाइट ज़्यादा होती है या टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो उसके अकॉर्डिंग एक हम इसको खींच देते हैं, तो इससे फिफ्टी परसेंट अपनी सनलाइट रुक जाती है।
जी। तो जी।
इसमें एल्यूमिनेट की प्रॉपर्टी है, तो एल्यूमिनेट कहते हैं इसे। तो इससे क्या है, सनलाइट रिफ्लेक्ट करती है, तो उतनी सनलाइट अंदर आ नहीं पाती है, तो प्लांट अपना सेफ रहता है।
हम्म। जी। प्लांट सेव रहता है। अच्छा, इसको खींचने के लिए आप एक बार मेरे को बताइए कैसे इसको आप आगे की तरफ लेके आते हो एल्यूमिनियम प्लेट को?
इसमें आगे पीछे ये ऐसे रोप लगी हुई है और चेन पुली सिस्टम है, तो हम इसको अगर ऐसे खींचते हैं तो ये ऐसे बंद हो जाती है।
हाँ। अच्छा, ये ऊपर देख सकते हो, देखो पूरा बंद हो जाएगा ये। अच्छा, तो एक को खींचोगे तो तीन का कंट्रोल कर रखा है इसमें आपने।
हाँ हाँ हाँ।
तो दोस्तों Polyhouse की पूरी जानकारी मैंने आपको दी, किस तरीके से आप Polyhouse लगा सकते हो, क्या-क्या फ़ायदे रहते हैं, क्या-क्या आपको सावधानियां बरतनी है। भैया ने पूरी जानकारी दी, भैया को पूरा ज्ञान है इस चीज़ का, ये दिल्ली के रहने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मनोज शर्मा अपने साथी कैमरामैन रोहित शर्मा के साथ में Kisan Seva आगरा।